अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ zam zam pulao की बहुत ही आसान सी रेसिपी। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को भी हिट कर दीजिए। और हाँ, आप मुझे Facebook और instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं। ज़रूर से एक बार इस रेसिपी को ट्राई कीजिए और अपने जो फीडबैक्स हैं मुझे आप instagram पर भी भेज सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर ले लिया है आलू। तो यहाँ पर ये मैंने एक आलू लिया है, इसमें मैं हरा कलर डाल दूँगी और इसे हम मिक्स करके रख लेंगे। अब मैं यहाँ पर रेड कलर डाल दूँगी दूसरे आलू में और इसे भी हम एक साइड में रख लेंगे। अब ये तीसरा आलू है, इसमें मैं यहाँ पे येलो कलर डाल दूँगी और इसे भी हम साइड में रख लेंगे। यहाँ पर मैंने लिया है मटन का खीमा। खीमा जो है वो सिर्फ 250 ग्राम है। इसमें मैं ऐड कर दूँगी अदरक लहसुन का पेस्ट। तो एक छोटा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट बस हो जाएगा इसमें। तो अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी एक छोटा सा प्याज, जिसे मैंने चॉपर में चॉप कर लिया है। साथ में थोड़ी सी मैंने इसमें हरा धनिया ले लिया है, वो ऐड कर देंगे। मसालों में लेंगे धनिया पाउडर एक चम्मच, लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग लेंगे, थोड़ा सा लेंगे चाट मसाला और थोड़ा सा लेंगे हम लाल मिर्ची कुटी हुई और लेंगे गरम मसाला पाउडर। सारी चीज़ को हम इसमें मिक्स कर लेंगे और अच्छे से हमें इसे मिक्स कर लेना है ताकि तमाम मसाले जो है वो कीमे में अच्छे से लग जाए। अब इसके बाद मैं इसमें ऐड कर दूंगी दो से ढाई चम्मच मैं ऐड करूंगी चने का आटा, या फिर आप बेसन बोलते हैं तो वो ऐड कर लीजिए। अब मैं यहाँ पर ऐड कर लूँगी एक बर्तन में तेल और जो आलू हमने यहाँ पर कलर करके रखे हुए थे उसे हमें एक एक करके फ्राई कर लेना है। तो जैसे मैं पहले येलो वाला फ्राई कर लूँगी, फिर उसके बाद ग्रीन एंड रेड ऐसा फ्राई कर लूँगी। एक साथ सब मत डालिए वरना उसका जो कलर है वो आपस में मिल जाएगा। तो आप देख सकते हैं आलू जो है हमें हमारे फ्राई हो रहे हैं। फ्राई इतने हमें पूरे ज़्यादा नहीं कर लेना है, बस दो मिनट के लिए बस तेल में डाल के इसे निकाल लेना है। हम जब दम पर रखेंगे जब ये आलू अपने आप अच्छे से पक जाएंगे। अब मैं इसमें रेड वाले डाल दूंगी और उसे भी मैं हल्का सा दो से तीन मिनट तक फ्राई कर लूँगी। ये तेल में से निकालने के बाद ये होता है कि इसका जो कलर है वो नहीं छूटता है, ये मतलब कलर इसका पकड़ लेता है। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर रेड भी फ्राई कर लिया है, अब मैं ग्रीन फ्राई कर लूँगी। तो वीडियो जो है वो मैंने थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड पे रखा हुआ है और अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं। अगर आप चाहे तो ये रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए।
तो देख सकते हैं आप ग्रीन वाले आलू भी जो है वो हमारे हो चुके हैं। अब इसे हम साइड में निकाल लेंगे। और अब जो कीमा था उसके छोटे छोटे से गोली जैसा बनाकर हमें तेल में फ्राई कर लेना है। ज़्यादा बड़े नहीं बनाना है क्योंकि इस ये जो zam zam pulao में जो है कबाब छोटे छोटे ही रहते हैं, तो इसीलिए ज़्यादा बड़े नहीं बनाना है हमें। बस थोड़ा थोड़ा सा कीमा ऐसा हाथ में लेके ऑयल में जो है वो छोड़ते जाना है। इसका प्रॉपर शेप नहीं भी आएगा तो भी चलेगा, बस थोड़ा कीमा ऐसा हाथ में लेंगे और हम तेल में ड्रॉप करते जाएंगे। तो दोनों साइड से हमें अच्छे से जो है वो कबाब को फ्राई कर लेना है। अच्छे से गोल्डन कबाब जब हमारे फ्राई हो जाएंगे तो हम इसे निकाल लेंगे। तो अभी आप देख सकते हैं कबाब जो है वो हमारे अच्छे से गोल्डन क्रिस्पी से हो चुके हैं, तो हम इसे निकाल कर साइड में रख लेंगे। अब मैं यहाँ पर जो है वो चिकन की कलेजी मैंने सिर्फ उसमें अदरक लहसुन और नमक लगाकर इसे फ्राई करके निकाल लिया है बस। अब उसी बर्तन में मैं ऑयल ऐड करूँगी, साथ ही में एक छोटा चम्मच ज़ीरा, काली मिर्च, लौंग तीन से चार, तीन से चार तेज़ पत्ते, एक बड़ी इलायची, एक छोटी इलायची और एक हरी वाली इलायची मैं ऐड कर दूँगी। तो गरम मसाले को अच्छे से हमें खुशबू आने तक के पकाना है। इसके बाद मैं इसमें ऐड कर दूंगी प्याज। तो यहाँ पर मैंने ले ली है दो मीडियम साइज़ की प्याज, जिसे मैंने अच्छे से फाइनली चॉप कर लिया है और इसे हम अच्छे से अभी फ्राई करने देंगे। ज़्यादा हमें प्याज को फ्राई नहीं करना है, वरना इसका जो कलर है वो बिल्कुल ब्लैक होने लग जाता है। तो हमें इसे हल्का सा बस कलर देना है। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी हरी मिर्ची। तो मैं यहाँ पर नौ से दस हरी मिर्ची इसमें यूज़ करूँगी, क्योंकि चावल भी थोड़े ज़्यादा है, इसीलिए आपको जितना तीखा चाहे आप उतना ऐड कर सकते हैं। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी अदरक लहसुन का पेस्ट। तो मैं यहाँ पर तीन चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट यूज़ करूँगी और इसे भी हम अच्छे से भून लेंगे। फुल फ्लेम पर ही हमें इसे भूनना है और अदरक लहसुन की जो स्मेल होती है, कच्ची स्मेल, वो सब निकाल लेना है। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी टमाटर। तो मैं यहाँ पर एक ही टमाटर यूज़ करूँगी और टमाटर को गलने तक हम अच्छे से पका लेंगे। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी आधा कटोरी दही। दही जो है हमें अच्छे से इसमें पूरा सुखा लेना है, दही का बिल्कुल भी पानी नहीं रहना चाहिए। तो बस इस तरीके से हमें इसे मिक्स करते जाना है और दो से तीन मिनट में ही दही का सारा पानी जो है वो सूखने लग जाता है।
तो बस आप देख सकते हैं मैं किस तरीके से इसे चला रही हूँ। और अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी चिकन। चिकन मैंने यहाँ पर लिया है आधा किलो। अगर आप चाहे तो इसमें मटन भी यूज़ कर सकते हैं। और क्योंकि मैंने कबाब जो है वो चिकन, मटन के बनाए हैं, इसलिए मैं गोश्त जो है वो चिकन का ले रही हूँ। आप इस तरीके से भी कर सकते हैं, या फिर आप मटन का गोश्त लेंगे और चिकन के कबाब भी बना सकते हैं। तो बस आप देख सकते हैं चिकन जो है वो मेरा अच्छे से गल चुका है। आप देख सकते हैं अच्छे से परफेक्ट गल चुका है चिकन। तो अभी हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और बस ब, मैं इसमें ऐड कर दूँगी गरम मसाला पाउडर। यहाँ पर मैं आधा चम्मच गरम मसाला गरम मसाला पाउडर यूज़ करूँगी और इसमें मैं ऐड कर दूँगी पानी, जो कि चावल पकाने के लिए हम डालेंगे। तो चावल जो है वो मेरे आधा किलो है और इसमें मैं ऐड कर दूँगी तीन, साढ़े तीन ग्लास पानी। चावल को जो है वो मैंने दस मिनट पहले से ही भिगा कर रखी थी, इसलिए मैं यहाँ पर तीन से साढ़े तीन गिलास पानी इसमें ऐड कर दूँगी। और उसके बाद मैं इसमें ऐड कर दूँगी नमक और साथ ही मैं ऐड कर दूँगी चावल, जो कि मैंने भिगा कर रखी हुई थी। और बस इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और चावलों का पानी सूखने तक इसे पका लेंगे। तो बस दस बारह मिनट में सारा पानी जो है वो सूख जाएगा और इसके बाद हम इसमें जो है वो पहले कोफ्ते की लेयर और जो कलेजी है उसकी लेयर सब अच्छे से हम सजा लेंगे। तो अच्छे से हम इसे सजा लेंगे। एक पहले रेड वाला आलू, ग्रीन, फिर येलो, ऐसा करके जिस जितना अच्छा और कलरफुल दिखेगा उतना ज़्यादा अच्छा लगता है खाने में। तो हम अच्छे से इसे डेकोरेट कर लेंगे। उसके बाद सारे कोफ्ते जो है वो भी हम इसे अच्छे से लगा देंगे। और बस इसे लगाने के बाद हम इसे कवर करेंगे दस से बारह मिनट के लिए, ताकि हम लो फ्लेम पर, ताकि जो हमारा pulao है इसमें अच्छे से दम लग जाए। अगर आप चाहे तो इसमें अंडा भी डाल सकते हैं उबाल के। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए। तो इसे 10 से 12 मिनट के लिए आप दम दे दीजिए और ये रेडी है। अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए। अल्लाह हाफिज़।